हाई गाई वेल्कमें टू टेक्कॉन्ट्रेंट आज वीडियों हम बात करेंगे एपल के सबसे सच्टे 5G फोन के बारे में जो कि हमारा आइफोन 12 मिनी पात करेंगे 2023 में आइफोन 12 मिनी लेना सही रहेगा या फिर आपका पैसा बरबाद हो सकता है तो चलो बताता हूं आपक चोटे है उनके लिए फोन परफेक्ट है और जो मेरे जैसे हैं जिनके हाथ थोड़े बड़े हैं तो फिर उनको यह फोन काफिया दिक्कत दे सकता है जैसे टाइपिंग के टाइम और इन हैंड फील भी थोड़ा हो सकता है कि आपको उतना अच्छा ना लगे जिसे मुझे परसनली नहीं लगा था इसका चोटा साइज होने की बज़े से और बाकि जिसके बिल्ट क्वाल्टी है बहु काफे अच्छी है अलुमीनियू की चैसी यूज़ की है सॉलिड है फ्रंट और बैक से ग्लास की देगे रखिया है स्क्रीन में यहां पर से सबसे टफसे स्क्री और यह फोन हमारा IP68 रेटिंग साथ में भी आता है मैंने खुद इसका वाटर टेस्ट किया है उसकी आपने पूरी वीडियो देखनी है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिशन में दे दूंगा और जो रिजर्ड थे वो काफी अच्छे है आईफोन 12 मिनी अगर आप पान नहीं होते है पानी के अंदर पर हाँ एक दिक्कत आ जाती है अगर पानी की बसे डस चली जाती है तो फिर उनकी आउटपूट उतनी अच्छी नहीं रहती है चलिए डिस्प्ले की बात करता हूं 5.4 इंच की स्क्रीन है जो कि सूपर रेटीन डिस्प्ले है डिस्प्ले है अच्छे आते हैं सेम डिस्प्ले हमारे आइफोन 12 में भी है बस स्क्रीन साइज का फर्क है चोटी स्क्रीन है जब आप कॉंटर देखो के गेमिंग करोगे तो नहीं मज़ा नहीं आता है चोटी स्क्रीन होने की बज़े से और बाकी यह आपकी परसनल चोईस भी हो सकती है पर नॉर्मल सी बात है जितनी बड़ी स्क्रीन होते है उतना मज़ा भी आता है देखने में और 625 ब्रैटेस नीट तेखने को मिल जाता है आउटओर भी यूज करोगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है काम चल पड़ता है बहुत जादा सनलाइट हो तो फोन अगर हीट हो तो यह आउटमेटिक ब्रैटेस को ड्रॉप कर देता है तो बहां पर दिक्कत आ जाते है महला आउट्डोर आप ज्यादा देर तक गर्मियों में यूज नहीं कर पाऊगी इस फोन को डिस्प्लेक बार अब मैं इसकी परफॉर्मेंस की बात करो तो 6 कोर की एपल की A14 चिप नहीं करो तो जब आप ग्य्मिंग करोगे तो छोडी डिस्प्लेय का थोड़ा से धिक्कत आते गेमिंग खेलते हैं gitu शाफ कर देता है जो कि हमारे बाकी purpose झाल स्थाइब तो यह मको रखने में गैकर किया और 30 में में धेक्कत है आपको भी और क्या सि करो और फिर मैं आपको यह कहें कि आपको पावर आं साथ में रखने हैं स्कार्यक्ड लगा कि बैटरी bridge वाइस घाल के देगा और बैटरी बैकप की बात कर रहा हूं तो अगर आप नॉर्मल भी इस फोन को यूज करोगे तब भी आपको तो नहीं अच्छी बैटरी बैकप इसका देखन को नहीं मिलेगा पूरा दिन यह बड़ी मुस्किल से निकाल के देता है अगर आपको इसका पूरा दिन का बैटरी बैकप चाहिए तो आपको काफि सारी सेटिंग्स इसकी बंद करना पड़ेगी जैसे फाइंड मैं इसका बंद करना पड़ेगा लोकेशन सर्विस बंद करना पड़ेगी काफि सारी अप्लिकेशन की नोटिकेशन आपको बंद करना पड़ेगी तब जाकर यह अच बस size में छोटा है, build quality अच्छी है, water test मैंने इसका किया है खुद, उसमें भी काफी अच्छा है, और उसके साथ में wireless charging भी मिल जाती है, और maxip accessories भी आप यूज़ कर सकते हो इसके साथ में और सबसे अच्छी बात इसका camera जब आप इसका camera यूज़ करोगे तो photos तो इसके साथ में काफी अच्छे आ जाते हैं कुछ photo sample भी आप देख लो और आप photos samples के बाद मैं आपको वीडियो सेंपल भी दिखा देता हूं और अभी front camera यूज़ कर रहा हूं वीडियो के लिए तो stabilization बढ़ी सही आती है आइफन 12 में सही है वैसे camera और अभी pal format में रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इसमें यह कि flickering नहीं आती है 24 fps में रिकॉर्ड हो रही है वीडियो से कम हो जाती है बाकी सही है अभी गाइस में जस्ट आउट डोर आया वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए और बादिश भी लग पड चली है तो फिर से आपको माइक काफी आइडिया हो जाएगा और फोड़ा जूम करके भी आपको दिखा लेता हूं तो यह 3x लूम तक जाता है अल्ट्रा वाइड और मैक्स जूम वीडियो बनाने के लिए काफी अच्छा है वीडियो काफी जास्टेवल बनती है लो लाइ इसके अलावा दोने फॉन हमारे बिल्कुल से मैं से मैं यूज किया है बिल्ट कॉल्टी में और फीचर्स भी आपको अभी काफी टैम तक मिलते रहेंगी तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं आप 4-5 और इस फोन को यूज कर पाऊगे और अगर आप रिफर विस्त लेते 12 mini आपने लेना है तो फोन अच्छा है बस बैटरी का आपने देख लेना है पावर रहें का आपको साथ में रखना पड़ सकता है या फिर आपको काफ़ सारी सैटिंग्स बंद करना पड़ सकती है और साइज का थोड़ा देख लेना है एक वर आप खुछ से ट्राइग करना म मूवीज देखने का इंस्टाग्राम यूज करते होंगे आप तो फिर आप उतना एंज्वाइन नहीं कर पाऊगे क्योंकि स्क्रीन का साइट छोटा है तो वह आपने देख लेना है तो फिर यह था हमारे आइफोन 12 के बारे में इन सारी बातों का अपने ध्यान रखना है और आपके साथ नेक्स वीडियो में पहली बार आयए था पर सब्सक्काइब करने और ब्लॉग चैनल का लिंक नीचे डिसक्रिशन में मैं आपके साहते नेक्स वीडियो में बाइबाइ